Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम sleeves की cutting करेंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर पेपर लिया है। पहले इसकी जो cutting है वो हमें पेपर पर करनी है। तो यहाँ से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है पहले। और अब जितनी भी आपको sleeves की लेंथ रखनी है उसमें आपको वन इंच प्लस कर देना है। तो साढ़े चार इंच लिखनी है तो मैंने साढ़े पाँच इंच पे मार्किंग कर दी है। अब जो भी आपका आर्म होल है उसको ले लेना है। तो मेरा जो आर्म होल है वो नाइन पॉइंट फाइव इंच का है, तो नाइन पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग करनी है। यहाँ से हमें लेना है थ्री पॉइंट फाइव इंच। यहाँ पर sleeves का शेप देना है। Sleeves राउंड है हमारा ट्वेल्व इंच, उसका हाफ लेना है सिक्स इंच और टू इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। ये देखिए इस टाइप से फ्रंट का शेप भी हमें देना है। अभी यहाँ पे हमें मार्किंग करनी है थ्री पॉइंट फाइव इंच पर और यहाँ से हमें मार्किंग करनी है वन पॉइंट टू फाइव इंच पर। ये देखिए इस तरीके से लाइन को ड्रॉ किया। अभी हम इसे कट करेंगे। ये देखिए इसको कट कर दिया। इसको इस तरह से ओपन करके फ्रंट का शेप भी दे देना है। फ्रंट का शेप दे दिया, स्ट्रिप को भी कट करना है। ये देखिए अभी हमें यहाँ पे डिज़ाइन बनानी होगी इसमें। तो यहाँ पे हमें टू पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग करनी है। टू पॉइंट फाइव इंच का सेंटर ले लेना है और विड्थ में इसको वन इंच पे मार्किंग करनी है और इस टाइप से लीव्स का शेप दे देना है। इसे हम कट करेंगे। ये Front Part है, ये Back Part है। अब इसकी जो cutting है वो पहले लाइनिंग पर करेंगे। देखिए लाइनिंग में थोड़ा सा जॉइंट लगेगा तो पहले हम जॉइंट को लगा लेते हैं। तो जॉइंट को लगा लिया। अब जो हमारा ये sleeves वाला पार्ट है उसको इस तरह से रख कर और इसको अच्छे से पिन अप करके सेट करना है और तब इसको बाद इसको हम कट करेंगे।
तो देखिए हमने इसको कट कर लिया है और अब यहाँ पर हमें इसे मेन फैब्रिक पर भी कट करना है। तो ये फ्रंट वाला पार्ट है, ये वाले पार्ट को भी हम कट करेंगे। ऊपर के साइड से एज इट इज़ कट करना है। यहाँ से हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेकर कट करना है। मेन फैब्रिक पर भी कट करना है। ये देखिए मेन फैब्रिक पर कट करके इसको इस तरीके से स्टिच कर दिया। कट लगाकर इसको पलटना है और साइड से एक स्टिच कर देना है। ये देखिए अब ये वाली sleeves को राइट साइड पर रखना है मेन फैब्रिक, उसके ऊपर लाइनिंग फैब्रिक रखते हुए इसको स्टिच कर देना है। कट लगाकर पलट देना है। अभी यहाँ पर हम लेस लगा रहे हैं। जहाँ पर कॉर्नर आएगा वहाँ पे लेस को कट करके लगाना है। ये देखिए अब ये वाले पार्ट को हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। तो देखिए स्टिच कर दिया, ऊपर से पूरा प्रॉपर शेप दे देना है इसका। ये देखिए अब यहाँ पर ये जो पत्ती थी, जो लीफ शेप कट किया था उसको हमें पेपर पेस्टिंग पर रखना है। तो उसको हमने फोर फोल्ड करके रखा है, यानी डबल करके रखा। फिर हमने इसको एक बार और डबल कर दिया। साइड से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेकर हम इसे कट करेंगे। साइड से हमने इसको स्टिच किया, पेपर पेस्ट किया और यहाँ पे साइड से फोल्ड कर लिया है। सेंटर पर एक मार्किंग की है। Sleeves पर भी एक मार्किंग कर लेनी है, इसको इस तरह से रखना है और पेपर पेस्टिंग के साइड से स्टिच कर देना है।
इसको हमें कट कर देना है, पूरे ही डिज़ाइन पर कट लगा देना है। अंदर के साइड फोल्ड कर देंगे इसको। अब ये नीचे के साइड के लिए नेट फैब्रिक लिया है। नेट फैब्रिक की जो विड्थ ली है वो हमने ली है 2.5 इंच की। नीचे के साइड रखते हुए स्टिच करना है। एक स्टिच हम यहाँ से कर देंगे। इसको फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। यहाँ से हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो ये थोड़ी सी बड़ी हो रही है तो हमें इसे थोड़ी सी छोटी कर देना है, यानी कट कर देना है। अभी हम इसे फोल्ड करेंगे तो ये फिनिशिंग से फोल्ड हो जाएगी। और जितनी नीचे के साइड लेस आई है ना, उससे थोड़ा सा कम ही लेना है हमको। ये देखिए, अब यहाँ पर हमने इसकी जो विड्थ रखी है फैब्रिक की वो थ्री इंच की रखी है। लेंथ हमने इसकी रखी है एट इंच की। तो इसमें हमें बो बनाना है तो हमने इसको सिंगल ही लिया है। सेंटर से इसको कट करेंगे दोनों sleeves के लिए। सेंटर पर मार्किंग करते हुए प्लेट्स डाल देनी है। ये देखिए, अब सेंटर पर लेस लगानी है, इसको राइट साइड पर कर देना है। ये देखिए इस टाइप से। अब इसे हमें यहाँ पर लगा देना है, तो सेट करके हुए लगाना है अच्छे से। ये देखिए, अब यहाँ पर हमें मोती लगाने हैं।
ये देखिए, नीचे के साइड भी मोतियों को लगा देना है। तो देखिए sleeves बनकर कंप्लीट हो गई है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.